सो गाइज़ आज का वीडियो होने वाला है बहुत ही ख़ास, क्योंकि आज मैं लेकर आया हूँ आपके लिए गोयल कंपनी की स्पार्कलर मशीन, जो कि आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा। तो गाइज़ ये है मेड इन इंडिया, बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही अच्छी क्वालिटी की sparkler gun, easy to use, attractive design और साथ ही साथ प्रोफेशनल चॉइस भी है। सो गाइज़ ये है बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट जो कि हर इवेंट प्लानर के पास होना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि जैसे कि आप दूल्हा दुल्हन की एंट्री करते हैं तो आप उनको ये गन भी दे सकते हैं पायरो के साथ। तो चलिए इसको अनबॉक्स करते हैं और दिखाता हूँ इसके अंदर, जैसा कि पैकिंग के साथ आपको pyro गन, स्पार्कुलर गन हम आपको देते हैं। तो कुछ इस तरीके से आपको एक बॉक्स के अंदर पायरो गन देखने को मिलेगी जो रैपर के साथ पैक रहती है, गोयल का स्टिकर होगा। और गाइज इस तरीके से इसका पूरा लुक जो आप देख सकते हैं कितनी मजबूत है। और एक चीज़ सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट, ये बहुत ही रीज़नेबल प्राइस पर है गाइज। तो जल्दी से जल्दी आप हमें ऑर्डर करें और अपना जो भी जितने पीस का ऑर्डर देना है जल्दी से जल्दी बुक करें। तो इस तरीके से आपको दूसरे पार्ट में देखने को मिलते हैं पायरो फंसाने के नोज़ल्स, और एक साइड आपको देखने को मिलेगा जहाँ पे आपको लगाने होंगे सेल। तो गाइस सेल लगाना है आपको हमेशा देखकर कि प्लस माइनस सही हो, और दूसरी चीज़ सेल हमेशा ओरिजिनल ही यूज़ करें। मोस्ट प्रॉपरली मैं हमेशा प्रेफर करता हूँ एवर रेडी के लिए, चाहे वो नाइन बोल्ट हो या फिर पेंसिल सेल हो। तो हमने यूज़ किया है एवर रेडी का सेल और हम अब इसको करते हैं ढक्कन से पैक। अब हम चलिए, तो सबसे पहले आप देख लें कि आ, सेल लगाने के बाद अब जैसे ही ट्रिगर को ऑन करते हैं तो यहाँ से आपका जैसे ऑन करने के बाद ट्रिगर को दबाएंगे तो रेड बटन चालू है, मतलब आपने स्विच को ऑन कर दिया है। अब हम लगाएंगे इसमें पायरो। तो पायरो का कनेक्शन करने के पहले आपको ट्रिगर को करना होगा बंद, और जो स्विच लगा हुआ है उसको कर देंगे आप ऑफ, तो आप पायरो को कनेक्शन अच्छे से कर सकते हैं। अगर सपोज़ बीच में आपने ऑन की बटन चालू कर दी है और ट्रिगर दबा दिया तो पायरो हो जाएगा शॉर्ट। तो आपको ध्यान देना होगा कि हमेशा ट्रिगर दबाने से पहले चेक कर लें कि स्विच ऑन है या ऑफ है। तो पायरो लगाते टाइम तो आपको हमेशा स्विच ऑफ रखना है, देन उसके बाद आप स्विच को कर सकते हैं ऑन। तो इस तरीके से आपको करनी होगी इसकी फिटिंग गाइज। तो चलिए अब मैं शॉर्ट करके दिखाता हूँ आपको। तो ये हमारा विक्टर पायरो, जिसको हम इस पायरो Sparkler Gun से करेंगे शॉर्ट। तो कनेक्शन करने के लिए आपको सबसे पहले पायरो की ये दो वायरिंग को अलग-अलग करना होगा और जो आपका गन का नोज़ल है वहाँ पर आपको नट ढीले करके ये वायरिंग को कसना होगा और पायरो को आप थोड़ा सा टाइट कर दें इस नट से तो पायरो आपका खिसकेगा नहीं। तो सबसे पहले डालना होगा वायर, वायर के बाद आपको पायरो को करना होगा थोड़ा सा टाइट ताकि ये पायरो नीचे की तरफ ना गिरे। और फिर उसके बाद आपको वायर लगाने होंगे प्लग पर। तो आपने ये देखा है रेड और ब्लैक कलर का स्विच, तो एक वायर लगाना है ब्लैक में और एक वायर लगाना है रेड में। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इसमें वायर आपको पर्टिकुलर वायर किसी को किसी में कनेक्ट करना है, आप किसी भी वायर को किसी भी स्विच में कनेक्ट कर सकते हैं, जैसे ही आपने देखा। फिर उसके बाद आपको करना होगा यहाँ से स्विच को ऑन, ये हो गया ऑन। अब आप ट्रिगर दबाएंगे तो पायरो हो जाएगा शॉर्ट। तो ये चीज़ आपको हमेशा इस गन में ध्यान देनी है। तो चलें अब हम करते हैं इस पायरो को शॉर्ट। तो ये हुआ पायरो हमारा कनेक्शन के साथ। अब हम इसको करेंगे शॉर्ट। अब हमने कर लिया यहाँ से स्विच ऑफ था, अब कर दिया हमने उसको ऑन। अब हम चलते हैं इसको शॉर्ट करने के लिए गाइस। तो आप ध्यान से देखिए, पायरो भी देखिएगा, pyro gun भी देखिएगा और आपको जो भी ऑर्डर करना हो दिए हुए नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं। और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें गाइस, ताकि रिलेटेड वीडियोस मैं आपको दिखा सकूं।
ऊपर कर, ऊपर ऊपर कर, सीधा सीधा मार।